Hi friends, cookwithNishu में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आप जानते हैं, आज हम बनाने वाले हैं bundi ke laddu एकदम मार्केट के स्टाइल में। ये बहुत ही यम्मी और बहुत ही टेस्टी बनेंगे और ये बहुत ही इंस्टेंट बनके तैयार हो जाएंगे। आप इसे किसी भी त्यौहार पे या पूजा के लिए, प्रसाद के लिए कभी भी बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया है एक कप बेसन। बेसन को अच्छे से चाल के ही लें। फिर इसके बाद मैं यहाँ ले रही हूँ वन टीस्पून बेकिंग पाउडर। फिर इसके बाद अगर हमने एक कप बेसन लिया है तो हम डेढ़ कप इसमें पानी ऐड करेंगे और इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। डेढ़ से दो मिनट तक कंटिन्यू हमें इसे मिक्स करना है ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना पड़े और ये एकदम अच्छे से मिक्स हो जाए। जैसे कि आप देख रही हैं फ्लफ़ी हो चुकी है। इसके बाद मैं लूँगी एक कढ़ाई। कढ़ाई में हम डालेंगे मगज के बीज। एक से डेढ़ मिनट इसे हम रोस्ट कर लेंगे। इसके बाद इसे निकाल लेंगे। फिर इसी कढ़ाई में हम लेंगे ऑयल। ऑयल को हम अच्छे से प्रॉपर गर्म होने देंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम ले लेंगे पौनी। अब इसी पौनी पे हम अपने बैटर को डालेंगे और अच्छे से बूंदी तैयार करेंगे। तो देखिए तेल गर्म होने के नाते हमारी बूंदी एकदम परफेक्टली तैयार हो रही है। इसी तरीके से हम इस पर थोड़ा-थोड़ा डाल के बूंदी बनाएंगे। तो देखिए हमारी बूंदी एकदम मोतियों की जैसी तैयार हो गई है। एक से डेढ़ मिनट इसे फ्राई करने के बाद हम निकाल लेंगे। तो देखिए हमारी सारी बूंदी रेडी हो गई है। अब हम चाशनी बना लेते हैं। तो मैंने गैस पे कढ़ाई रखी है, इसमें हम एक कटोरी चीनी डालेंगे और इसमें आधा कटोरी पानी। एक कटोरी चीनी है तो आधा कटोरी पानी डालें, इसे अच्छे से मिक्स होने दें। फिर इसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ half teaspoon red fruit colour और half teaspoon yellow fruit colour, ये दोनों ही डालिए। फिर इसका एकदम नेचुरल जैसे मार्केट में मिलते हैं उस तरीके से लड्डू का कलर आएगा। फिर यहाँ टेस्ट के लिए मैं ले रही हूँ इलायची पाउडर। अब इसे हम अच्छे से गाढ़ा होने तक एकदम अच्छे से पका लेंगे। तो देखिए हमारी चाशनी एकदम प्रॉपर अच्छे से गाढ़ी हो चुकी है। अब इसमें जो हमने अपनी सारी बूंदी तैयार करके रख ली है उसे हम ऐड करेंगे। तो देखिए हमारी बूंदी एकदम अच्छे से तैयार है। अब इसमें हम बूंदी डाल के इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए बूंदी हमारी एकदम अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब इसे मैं कम से कम दस मिनट के लिए फ्लेम को बंद करके ढक के रख दूंगी। तो इसे अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। जैसे कि आप देख रहे हैं बूंदी हमारी एकदम सॉफ्ट हो चुकी है। अब इस स्टेज पे हम इसे ढक के रख देते हैं। इसने सारा शुगर सिरप जो है हमने बनाया था उसे ऑब्जॉर्ब कर लिया है।
अब इसे हम ढक के रख देते हैं दस मिनट के लिए। तो देखिए लगभग दस मिनट कंप्लीट हो चुके हैं और जो हमारी बूंदी है एकदम तैयार है और इसने एकदम जो शुगर सिरप था अपने अंदर अच्छी तरीके से ऑब्जॉर्ब कर लिया है और ये एकदम रेडी है लड्डू बनने के लिए। तो चलिए हम लड्डू बना लेते हैं। तो सबसे पहले मैं इसमें जो मगज़ के बीज हमने रोस्ट करके रखे थे उसे ऊपर से डाल दूँगी अच्छे से। आपको जितना पसंद हो आप उसी हिसाब से इसमें ऐड कीजिएगा, अगर ना पसंद हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम अपना लड्डू बनाना शुरू करते हैं। आपको जिस साइज़ के लड्डू पसंद है आप उस साइज़ के बड़े या छोटे बना सकते हैं। तो देखिए मैं मीडियम, ना ही मैं बड़ा और ना ही छोटा, मैं मीडियम साइज़ के लड्डू बना लेती हूँ। तो देखिए हमारे लड्डू कितने अच्छे से बंद के रेडी भी हो रहे हैं। इसी तरीके से हम इन्हें बना लेंगे। तो देखिए मैंने अपने सारे लड्डू तैयार कर लिए हैं। आप इसे कभी भी इंस्टेंटली बना सकते हैं, पूजा के लिए या किसी भी फेस्टिवल के लिए। एकदम मार्केट के लुक देंगे। आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं। अगर आप लोगों को हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि मैं इसी तरीके की वीडियो आगे भी आप लोगों के लिए लेके आती रहूँ। वीडियो पसंद आए तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। बाय।